हाय एवरीवन, इस वीडियो में देखते हैं JSSC प्रीवियस ईयर सवाल। तो JSSC प्रीवियस ईयर सवाल के अंतर्गत इस वीडियो में देखेंगे झारखण्ड दारोगा SET-4 में विज्ञान सेक्शन से पूछे गए सवाल देखेंगे जो JSSC सीजीएल और JSSC के अन्य एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं SET-4 विज्ञान। तो इस सेट का पहला सवाल क्या है? एक निचला बादल है, ऑप्शन है आपका तुषार, कोहरा, धूम कोहरा, ओस। तो एक निचला बादल जो है इसका सही आंसर होगा कोहरा, ऑप्शन 2 सही हो जाएगा। दूसरा सवाल की ओर बढ़ते हैं। एक हार्मोन जो रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है, तो कौन सा हार्मोन है ऑप्शन के अनुसार? तो ऑप्शन के अनुसार इसका सही आंसर है इंसुलिन। तो इंसुलिन ऐसा हार्मोन है जो रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं। सतह क्षेत्र के डैश से वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। तो सतह क्षेत्र के किससे वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है? कमी से, बढ़ने से, रुकने से या थम जाना? तो इसका सही आंसर है सतह का क्षेत्र जब आपका बढ़ जाएगा तब वाष्पीकरण की दर बढ़ जाएगी। तो दूसरा ऑप्शन इसका सही है इंक्रीज। चौथा सवाल देखते हैं, मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र क्या है? तो सूत्र पूछा है, मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र जो है M G C L two. तो इसका सही आंसर हो जाएगा M G C L two. तो ऑप्शन कौन सा फिट हो रहा है? ऑप्शन तीसरा सही हो जा रहा है। तो मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र एम जी सी एल टू। पांचवा सवाल देख लेते हैं, किसको पदार्थ का चौथा चरण माना जाता है? तो पदार्थ की चौथी अवस्था किसको माना जाता है? तो जैसे आपको पता होगा पदार्थ की नॉर्मल अवस्था 3 है, कौन? ठोस, द्रव, गैस। और चौथी अवस्था किसको माना गया है? प्लाज्मा को। तो पदार्थ की चौथी अवस्था प्लाज्मा। अगर पूछा जाए पांचवी अवस्था किसको माना गया है? बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो जिसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा प्लाज्मा। छठा सवाल देखते हैं, मशरूम खमीर किसका उदाहरण है? तो मशरूम और खमीर जो है, मशरूम खमीर ईस्ट जो है किसका उदाहरण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेप्रोफाइट्स का उदाहरण है। तो इसका सही ऑप्शन है पहला ऑप्शन इसका सही है। सातवां सवाल की ओर बढ़ते हैं, केनाइन और मोलार दांतों के बीच स्थित क्या है? तो केनाइन और मोलार जो है दांतों के बीच स्थित क्या है? तो प्रीमोलर है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रीमोलर, ऑप्शन तीसरा। आठवां सवाल देखते हैं, कौन गर्मी का खराब कंडक्टर है? तो कौन सा गर्मी का खराब कंडक्टर है? तांबा, धातु, ऊन, पत्थर। उसका सही आंसर हो जाएगा ऊन जो है गर्मी का एक खराब कंडक्टर है। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। चौथा नौ नौवां देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण छोटे चीजों के अंदर होता है जिन्हें डैश कहा जाता है। तो प्रकाश संश्लेषण किसके अंतर्गत होता है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट, ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। दसवां सवाल देखते हैं, किस अवस्था में कणों के बीच सबसे अधिक स्थान होता है? तो किस अवस्था में कणों के बीच बीच सबसे अधिक गैप होता है? तरल में, प्लाज्मा में, ठोस में, गैस में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गैस में कणों के बीच सबसे अधिक स्थान होता है। अगर इसी का उल्टा पूछा जाए, किस अवस्था में कणों के बीच सबसे कम स्थान होता है, तो हो जाएगा ठोस। ठोस में कणों के बीच सबसे कम और द्रव गैस में सबसे अधिक। ग्यारहवां सवाल देखते हैं, डैश एक जीव है जो परिसर में मौजूद साधारण पदार्थों से जटिल कार्बनिक यौगिकों का उदाहरण उत्पादन करता है। तो कौन सा ऐसा है इसको बोला जाता है स्वपोषण। एक जीव है जो शरीर में मौजूद साधारण पदार्थों से जटिल कार्बनिक यौगिकों का उत्पादन करता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन तीसरा स्वपोषण। अगला देखते हैं, जब हम आयोडीन से स्टार्च आयो, आयोडीन में स्टार्च डालते हैं तो यह किस रंग में बदल जाता है? जब आयोडीन को आयोडीन में स्टार्च डाला जाता है तो नीला रंग में बदल जाता है, तो दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा ब्लू। अगला देखते हैं, पानी में अघुलनशील वसा है, यानी कि पानी में अघुलनशील नहीं जब घुलता है कौन सा वसा है? राइबोफ्लेविन, फोलेट, लिपिड, बायोटीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पानी में नहीं घुस घुलने वाला वसा है लिपिड, तीसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। चौदहवां सवाल देख लेते हैं, डैश मिट्टी जो जीवित जीव जैविक सामग्री और खनिजों से बना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऊपरी मिट्टी जो जीवित जीव जीव और जैविक सामग्री और खनिजों से मिलकर बना है, तो ऊपरी परत, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा। पंद्रहवां सवाल देखते हैं, एक परमाणु का द्रव्यमान डैश है, तो एक परमाणु का द्रव्यमान जो होता है प्रो, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग होता है, तो परमाणु का द्रव्यमान प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों का योग, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा ऑप्शन सही, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग ही परमाणु का द्रव्यमान कहलाता है। अगला देखते हैं, जब आयरन ऑक्सीजन और नमी ऑक्सीजन और नमी को जोड़ दिया जाता है तब क्या बनता है? जब आयरन और ऑक्सीजन और नमी संपर्क में आता है तो क्या बनाता है? जंग का निर्माण करता है, तो सही आंसर है जंग। और जंग से बचने के लिए लोहे पर किसकी परत चढ़ाई जाती है? अगला देखते हैं, मस्तिष्क किसके द्वारा संरक्षित है? तो मस्तिष्क जो है किसके द्वारा संरक्षित है? खोपड़ी के द्वारा, तो सही आंसर है खोपड़ी के द्वारा संरक्षित है, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। अठारहवां सवाल देखते हैं, जब प्रत्येक तटीय स्तर में विष स्तर उच्च हो जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो, तो इसे तो इसका सही आंसर हो जाएगा बायो एम्पलीफिकेशन, दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्नीसवां सवाल देखते हैं इस सेट का। डैश में हाइड्रोजन को जलाने से सितारे चमकते हैं। तो किसमें हाइड्रोजन को जलाने से तारे चमकते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हीलियम। तो अगर हीलियम में हाइड्रोजन को जलाया जाएगा तब सितारे चमकते हुए नजर आएगा। तो सही आंसर है हीलियम, दूसरा ऑप्शन। अगला सवाल की ओर बढ़ लेते हैं। उर्स मेजर एक किसका उदाहरण है? तो उर्स मेजर जो है एक मंडल तारामंडल का उदाहरण है। तो सही आंसर है मंडल तारामंडल का उदाहरण है उर्स, उर्स मेजर। तो ये थे SET-4 में विज्ञान सेक्शन से पूछे गए 20 सवाल। अगर आप दूसरे मैथ का, जीके का, jharkhand GK का, स्टैटिक जीके का सवाल देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में आपको हर सब एक जगह मिल जाएगा, तो जाके देख सकते हैं। अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आइए और देखिए। तो अगले में मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पुराने वीडियो देखते रहिए।